वीके न्यूज राश्ट्र के नाम ये देश पाकिस्तान बन गया है और तुम लोगों को देश छोड़ कर चले जाना चाहिए ये शब्द पाकिस्तान में नहीं बलके हिंदुस्तान में कही हैं नमस्कार मैं हूँ आपके साथ पूजा मिश्रा और आप देखना शुरू कर चुके हैं करनाटिक हिजाव विवाद के बीच गुजरात से ये मामला सामने आया है जहाँ पर सोहिल हुसैन मोर नाम के एक वकील ने ना अपने केवल सोसाइटी में रहने वाले हिंदुों की धार्मिक भाबनाव को आहत किया बलकि उनके साथ मारपीट भी की है दरसल ये पूरा मामला 20 फरवरी का है जब सोहिल हुसैन ने कथित तोर पर अपने वाटसेप गुरुप में छत्रपती शिवाजी महराज के ओपर अपत्ती जनक शब्दों का इस्तमाल किया वही गुरुप के सदर से जूती सूडा ने जब इस मुद्दे पर आवाज उठाई और मोर को कॉल करके अपनी नाराजगी वेक्ट करने की कोशिश की तो उन्हें कहा गया कि ये देश पाकिस्तान बन गया है और तुम लोगों को देश छोड़ कर चले जाना चाहिए बता दे कि न्यूज 18 गुजराती द्वारा सांझा की गई आउडियो रिकॉर्डिंग में मोर ने महिला से गुस्से में कहा और ऐसे में पोस्ट आते ही रहेंगे उसने कहा कि जिस तरह से उसने चात्रपती सिवाजी जी के लिए जो पोस्ट डाला है वो ऐसे पोस्ट डालता रहेगा वही सोसाइटी के एक शक्स ने मीडिया से बातचीत करके बताया कि इस प्रकार की बयानबाजी उस शक्स की और से पहली बार आई है और वो कोई अनपढ़ नहीं बलकि पढ़ा लिखा वकील है जस्मिंदीतों ने बताया कि वो हमेशा हमारे साथ नौर्मल रहता है लेकिन कुछ टाइम से उसने अपनी कटर पंथी वाले शब्दों का प्रयोग करना शुरू कर दिया है और अपनी भेश बूशा तक बदल ली है उसने भगवान की फोटो और फ्रेम यहां तक की भगवान गडेश की प्रतिमा को तोड़ने का काम किया था लोगों ने बताया कि भगवान गडेश की हर मूर्ती को उसने तोड़ने का काम किया और अब सोसाइटी के हिंदूों को शक है कि हुसेन के ऐसे कट्टर विचारों के पीछे कोई बड़ा रैकेट हो सकता है बदादे की कोहिल कह रहा है उसने ये तक कहा तो मुझे कब तक रोपाओगे मुझे सपोर्ट करने वाली एक बड़ी फॉज है रिपोर्ट के मताबिक मोर ने अपनी वाटसेप डीपी पर भी आई सपोर्ट हिजाब लगा रखा है वहीं जब लोग मोर से बात करने गए तो उसने पुलिस जब कॉंस्टेबल वहाँ पहुंचते हैं मामले को सुलचाने की कोशिश करते हैं तो उसने उनके साथ भी मार पीट की इसके बाद पुलिस कॉंस्टेबल की शिकायत पर सोहिल के खिलाफ कई धाराओं पर केस दर्ज किया गया तो आपका इस खबर में क्या कहना है क क्यूंकि इस तरह की खबरे इस तरह के जिहादी और कटरपंतियों की खबरे लगातार सामने आ रही हैं जब वो हिंदू देवी देवताओं का यहां पर मूर्तिया तोड़ने का काम कर रहे हैं और उनके खिलाफ गलत बोल रहे हैं आपको याद होगा कुछ दिनों पहले च शेयर करें और इसी तरह की खबरे जानने के लिए और खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें धर्नेवाद ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूस चानल वीके नूस राष्टर के नाव